नमस्कार, DAILY_NEWS JHARKHAND में स्वागत है आपका। मैं हूं इम्तियाज अंसारी, प्रस्तुत है समाचार। मेराल से हमारे संवाददाता विवेकानंद चौबे की रिपोर्ट। ज्योति हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में कैंप लगाकर किए गए मोतियाबिंद ऑपरेशन के बाद मरीजों के बीच अस्पताल के डायरेक्टर डॉक्टर अनिल कुमार साह के द्वारा गुरुवार को दर्जनों मरीजों के बीच चश्मा एवं कंबल आदि देकर विदा किया गया। उन्होंने बताया कि दर्जनों मरीजों के सफल लेंस प्रत्यारोपण के पश्चात उन्हें चश्मा, दवा तथा कंबल देकर विदा किया गया। उन्होंने ग्रामीणों से अपील करते हुए कहा कि अस्पताल में अब तक कई मोतियाबिंद के मरीजों का ऑपरेशन लेंस प्रत्यारोपण विधि से अनुभवी चिकित्सकों की टीम के द्वारा किया गया है। शिविर में मरीजों के रहने खाने का उचित व्यवस्था के साथ साथ दवा एवं काला चश्मा मुफ्त दिया जा रहा है। मौके पर उपस्थित नेत्र सहायक सुशील कुमार ने बताया कि मोतियाबिंद से ग्रसित मरीजों की जांच प्रत्येक शुक्रवार को किया जाता है। चिन्हित मरीजों का ऑपरेशन शनिवार एवं रविवार को किया जाता है। यह शिविर मार्च 2022 तक लगातार निरंतर जारी रहेगा।